ब्रत तो रहते हैं तपस्या करते हैं बोले नात को पाने की जिस तरह माता पारवती ने बोले शंकर को पाने के लिए कटिन परिक्षा की थी उस तरह यदि आपने कर लिया तो आपके सारे काम सपाल हो जाएंगे संकर जी को ब्रत करने से विशेश मनुकामना पून होती है सद्धा से संकर जी की पूजा करें विवाहित मैला शुक शान्ती के लिए ब्रत रहती है और माता पारवती की पूजा का ब्रत आप यदि कर लेते हैं तो माता पारवती की तरह भोले शंकर को आप भी प्राप्त कर शुबह शाम आपको विशेश रूप से भोले नाती पूजा करना है तभी आपको फल प्राप्त होगा और तभी आपका ब्रत पून होगा शूर युदय के बाद पूजा करना है शाम को और सुबह आपको विशेश पूजा भोले नात की करना है अभिशेक करना है फूल फाल मीठा आरती हवन स्वच्छ जल से बावा को इश्णान कराना है सच्चे मन से भोले बंडारी की पूजा करना है तो देखिएगा शीग्र न पामनाय भोले नाथ पूर्ण कर देते हैं बस सद्धा भावशे भोले नाथ का पूजन करें ओम नमस्षिवाये